Hello everyone, hope you all are doing good. So आज हम करेंगे कुछ स्पेशल dresses के बारे में जो CTET में बहुत बार पूछी गई हैं और बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है कि कौन से रीजन में कौन सी dresses पहनी जाती हैं। तो पहले हम women's की dresses की बात करेंगे कि कौन सी ड्रेस किस रीजन या किस स्टेट में पहनी जाती है। पहले है मुंदुम निर्यातम। मुंदुम निर्यातम नाम की जो ड्रेस है वो केरला में पहनी जाती है। फिर मखेला चादर ये असम में पहनी जाती है। ये थोड़े नाम थोड़े हैं गड़बड़ पढ़ने में, बट इसको करना ज़रूरी है क्योंकि यही रिपीटेड होते हैं क्वेश्चंस बार बार कि कौन सी ड्रेस कहाँ पहनी जाती है। फिर सलवार कमीज़ थर्ड नंबर पे आप सबको पता है, ये तो पंजाब, जम्मू कश्मीर एंड हरियाणा में पहनी जाती है। फिरान नाम की जो ड्रेस है ये आप सबको पता है कश्मीर में पहनी जाती है, ये तो बहुत फेमस है फिरान। और घाघरा चोली राजस्थान और गुजरात में पहनी जाती है। अनारकली सलवार सूट कहाँ नॉर्थ इंडिया में पहना जाता है सबसे ज़्यादा। और मेंस की dresses की बात आए तो जो सफ़ा नाम का ड्रेस है मेंस पहनते हैं वो राजस्थान में पहनते हैं। और दस्तार आप सबको पता है पंजाब की ही है एंड फिरान कश्मीर की है। फिरान एज इट इज़ सेम रहेगा, women's की हो या मेंस की हो, ये सेम रहती है कश्मीर की। बाकी फिर से मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ आपके लिए। मुंदुम निर्याथम केरला में पहनी जाती है, मखेला चादर असम में, सलवार कमीज़ आप सबको पता है पंजाब, हरियाणा एंड जम्मू कश्मीर साइड, फिरान कश्मीर में, मेंस का हो फिरान तो भी कश्मीर ही आएगा। घाघरा चोली राजस्थान एंड गुजरात में, अनारकली सलवार सूट नॉर्थ इंडिया में, सफ़ा मेंस पहनते हैं राजस्थान में और दस्तार आप सबको पता है पंजाब में होती है। I hope today's video is useful for you. Thank you very much and please don't forget to like and subscribe my channel.